व्यापार से सभी लोग बहुत धन कमाना चाहते हैं और अगर व्यापार से बहुत धन किस्मत में लिखा है, हथेली में लिखा है, तो हम क्या चिन्ह देखकर पहचान सकते हैं कि आने वाले समय में या हमको बिजनेस के द्वारा किस प्रकार अधिक धन मिल सकता है। आरंभ करता हूँ। श्री गणेशाय नमः। माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। सबसे पहले हमारा बुध पर्वत देखिए, ये भी एक व्यापारी का हाथ है और बुध के पर्वत पे यदि खड़ी रेखाएं हैं, एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, इस मॉडल हथेली में चार हैं, तो यदि एक भी हो, दो भी हो, लंबी होना चाहिए, सीधी होना चाहिए। अगर इस प्रकार खड़ी रेखाएं बुध पर्वत पर मौजूद हैं तो इसका मतलब कि धन व्यापार से मिलने वाला है या मिल रहा है। और अगर ये लाइन होगी तो दूसरा दूसरा चिन्ह होगा ये वाला, ये व्यापारिक लाइन, और इसी से मनी ट्रायंगल भी बनता है, इसी से भी मनी ट्रायंगल बनता है। तो दूसरी है हमारी व्यापारिक लाइन। अगर ऐसी व्यापारिक लाइन है तो ये हमें बिजनेस से लाभ दिलवाएगी ही दिलवाएगी। इस मॉडल हथेली में भी बहुत अच्छी लाइन बनी हुई है। जितनी जितनी लंबी लाइन होती है उतने ही प्रबल चांसेस हो जाते हैं। छोटी लाइन अगर है तो भी वो इफ़ेक्टिव होती है और बिजनेस के द्वारा वो धन देती है। अगला, अगले चिन्ह की बात करें, ये ये हमारी लाइफ लाइन है, जीवन रेखा है। और जीवन रेखा से निकलने वाले ये जो ऑफ शूट होते हैं, ये हमें प्रोग्रेस लाइन को दिखाते हैं। ये यहाँ भी नीचे भी हो सकते हैं, नीचे भी हो सकते हैं। और अगर ये ऑफ शूट जो निकल रहे हैं, अगर वो किसी ट्रायंगल का फॉर्मेशन कर लें तो भी हमें निकट भविष्य में बिजनेस से लाभ हो सकता है। ये रेखाएं हैं जो बिजनेस से निश्चित लाभ दिखाती हैं। इस वीडियो में मैंने तीन चिन्ह बताएं। पहला, बुध के पर्वत पे खड़ी रेखाएं हों, एक व्यापारिक लाइन जरूर हो बनी हुई, और लाइफ लाइन पे ट्रायंगल का निर्माण हो। दो हो, तीन हो, चार हो या नीचे तक हो, तो ये बिजनेस से निश्चित लाभ हमें बताती है। और ऐसे जातक जिनकी हथेली में ऐसे ये तीनों चिन्ह होते हैं, उनको बिजनेस ही करना चाहिए और उससे ही उनको सबसे अधिक अधिक लाभ मिलेगा। आशा करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा।
वीडियो को लाइक करते चलिए, शेयर करते चलिए, कमेंट करते चलिए और सब्सक्राइब भी करते चलिए। श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम।